दोस्तों Total solution milan में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों आज का video एक एक्सट्रीम का जो रिमोट है दोस्तों, टीवी सेट टॉप बॉक्स का रिमोट है, तो इसी को रिपेयर करेंगे। तो इसमें देखिए कोई भी बटन इसमें काम नहीं कर रहा है, तो इसको हम खोल के देखेंगे और रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों कैसे हम रिपेयर करते हैं पूरा video को आप देखिए, बहुत ही अच्छा video है, हेल्पफुल video है। जो नया टेक्नीशियन है और पुराना टेक्नीशियन है, सब लोग इस video को देख के लाभ उठा सकते हो। तो देखिए मेरा बैटरी में जो है थ्री वोल्ट दिखा रहा है, लेकिन इसमें कोई भी बटन काम नहीं कर रहा है। तो दोस्तों आप हमारा प्लेलिस्ट में जाने के बाद बहुत सारा रिमोट के ऊपर video है दोस्तों, वो video अगर आप लोग देख लेते हो तो आ, कोई भी रिमोट आप लोग रिपेयर कर सकते हो। तो इसमें देखिए ऊपर से दिख रहा है कुछ डैमेज इसमें हो गया है, शायद इसमें बैटरी का जो Acid है दोस्तों, बैटरी गलने के बाद जो उसका Acid होता है वो Acid से ही इसमें खराबी आ गया है। बहुत सारा प्रिंट जो है कट गया है, वो कर गया है और इसको ही हम रिपेयर करेंगे। तो थोड़ा सा हम इसमें ऑयल लेके साफ कर लेंगे, जो कि केरोसिन का ऑयल होता है, तो उससे कर लेंगे। और थोड़ा सा ऐसे ही थिनर जो है वो भी यूज़ कर सकते हैं पिछले वाला जो रिमोट का हिस्सा है उसमें। और उसके बाद हम सामने वाला जो पत्ता रहता है दोस्तों, पत्ता को उठाएंगे तो उसके बाद हमको पता चलेगा क्या डैमेज हुआ है दोस्तों। ये देखिए इसमें दो जो पॉइंट है, एक जो यूट्यूब वाला पॉइंट है और दूसरा जो दो नंबर का स्विच है, तो ये दोनों ही पूरा डैमेज हो गया है दोस्तों। तो इसको भी हम रिपेयर कर सकते हैं, उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। और ये देखिए हम इसको खोल लेते, पत्ता को आहिस्ता आहिस्ता करके पूरा हम खोल लेंगे। तो इसमें जो Acid है, Acid जाने के बाद इसका जो प्लास्टिक है थोड़ा सा गल गया है। इसके ऊपर जो सफ़ेद वाला टेप था वो भी गल गया है Acid के कारण। और इसमें कार्बन भी गल गया है। उसके साथ बोर्ड में जो फॉयल लाइन था दोस्तों, जो कि बहुत ही बारीक रहता है, वो फॉयल भी गल गया है। ये देखिए ये दोनों जो बटन है, इस बटन को भी हम साफ कर लेंगे पहले, उसके बाद जो रिमोट का PCB बॉडी है उसको हम रिपेयर करेंगे। तो इसको भी साफ करना ज़रूरी है, नहीं तो स्विच उल्टा पुल्टा काम करेगा, क्योंकि इसमें अभी भी बैटरी का Acid लगा हुआ है। तो पहले ये पत्ता को हमको अच्छे से साफ करना पड़ेगा, आ, केरोसिन का जो ऑयल होता है उसी से।
उसके बाद हम देखेंगे मेन जो PCB बोर्ड है उसको हम कैसे repair करते हैं। और दोस्तों अगर video अच्छा लगे तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें, शेयर करें। video के ऊपर जो आई बटन है वहीं पे क्लिक करके आप मेरा video देख सकते हो। video के एंड में भी आपको एंड स्क्रीन में मेरा video मिल जाएगा। remote का बहुत सारा video हमने अपलोड किया है, सब video आप देखोगे तो उससे आपको बहुत सारा जानकारी मिलेगा। तो ये देखिए, तो देखिए इसका जो PCB बोर्ड बहुत डैमेज हो गया है। ये जो फॉइल लाइन है थोड़ा सा लेफ्ट साइड में गया है, उसके बाद ऊपर में गया है और यहीं पे एक पिन पॉइंट है, आपको दिख रहा है दो पी, पिन पॉइंट है, इसमें कनेक्शन था वो कट गया है। और उसके बाद वही कनेक्शन सामने वाला जो पिन पॉइंट आपको दिख रहा है यहीं से आया है और फिर ऊपर तक गया है। जितना भी स्विच है आ, उसमें जो पावर पावर वाला स्विच है उसमें गया है। तो एक कनेक्शन कट गया है और बाकी ये दोनों टिप का जो मेन कनेक्शन है वो भी कट गया है। तो देखिए हमने ऊपर में jumper कर लिया है और उसके बाद ये jumper वायर को इस पिन पॉइंट का जो छेद है उससे हम निकाल लेंगे। तो इसे निकालने के बाद उल्टा साइड में हमको jumper करना है। तो दोस्तों बहुत ही आसान है, अच्छे से आप देखो video को पूरा देखो तो आपको पता चल जाएगा कि कैसे आप आ, मुश्किल से मुश्किल जो प्रॉब्लम होता है remote का उसको आप बहुत ही आसानी से repair कर सकते हो। तो ये देखिए हमने बाहर इसको निकाल लिया है। तो अब हम थोड़ा सा पेस्ट लगा के इसको हम सोल्ड करेंगे, ये कनेक्शन फिर जुड़ जाएगा। ये देखिए ये पिन पॉइंट को हम थोड़ा सा पेस्ट लगा देंगे, उसके बाद इसको सोल्ड करेंगे तो हमारा कनेक्शन पहले जैसा बन जाएगा और हमारा remote जो है चकाचक काम करने लगेगा। सिर्फ दो बटन काम नहीं करेगा, जो कि यूट्यूब वाला बटन और दो नंबर। तो इसको भी हम सही कर सकते हैं। इसका जो एक मिडिल वाला जो पॉइंट है इसका पॉइंट जो है सही है, लेकिन ऊपर वाला जो कार्बन था जो साइड वाला ऑप्शन है राउंड वाला बटन का, वो जल गया है। तो अगर ज़रूरत पड़े तो उसका भी हम repair करेंगे और उसका भी video हम अपलोड कर देंगे दोस्तों। नहीं तो हमारा remote जो है अभी तो बिल्कुल सही हो गया है दो बटन को छोड़ के। तो ये देखिए एक्स्ट्रा jumper को हम कट कर लेंगे।
और उसके बाद ये देखिए हमारा रिमोट एकदम बिल्कुल सही हो गया है। हम ट्वीजर के मदद से इसको टेस्ट करके आपको दिखाएंगे कि अभी जो दो बटन है उसका बाहर वाला जो सर्किल है वो उसका कनेक्शन कट गया है, लेकिन मिडिल वाला जो है वो बिल्कुल सही है। थोड़ा थोड़ा कट उसमें बना हुआ है, उसमें अगर हम थोड़ा सा jumper कर देते तो ये मिडिल वाला पॉइंट भी सही हो जाएगा। ये देखिए अब हम ट्वीजर के मदद से इसको कनेक्शन देके देखेंगे। ये देखिए बिल्कुल सही है। ये देखिए हमारा सब बटन जो है काम कर रहा है। ये देखिए सब बटन काम कर रहा है। मेरा रिमोट का जो प्रॉब्लम था बिल्कुल सही हो गया। अभी मिडिल वाला बटन को हम देखेंगे कनेक्शन करके कि वो काम कर रहा है कि नहीं। ये देखिए मिडिल वाला बटन भी हमारा काम कर रहा है। आप नीचे वाला जो बटन है उसको भी एक बार चेक करके हम देखेंगे। ये देखिए नीचे वाला बटन भी काम कर रहा है। आप इस दो बटन का अगर कनेक्शन हम कर देते हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। तो हमारा रिमोट जो प्रॉब्लम था उसको हमने ठीक कर दिया है। Okay, thank you watching my video.